TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
ICIJ के इंकशाफात 500 के करीब कनेडियन शहरियों ने बैरून ममालिक जायदाद बना रखी थी। आईसीआईजे के पेंडोरा पेपर में नामवर कनेडियन के नाम भी शामिल हैं। कौमी सच और मुसालहत के दिन पर सैर तफरी पर जाने पर कनेडियन वज़ीर आज़म ने मुआफ़ी मांग ली। ट्रूडो ने फर्स्ट नेशन के सरबराह से मुआफ़ी मांग ली। फर्स्ट नेशन के सरबराह ने ट्रूडो को कौमी सच्चाई मुसालहत के दिन पर आने की दावत दी थी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी। मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख उनतीस हज़ार एक सौ बयालीस तक जा पहुँची, जबकि हलाकतें सत्ताईस हज़ार नौ सौ इक्कीस हो गईं। गुज़िश्ता डेढ़ साल में वो हालात देखे जिनका कभी सोचा भी ना था। ओंटेरियो के प्रीमियर का कहना था कि वबा की चौथी लहर को सब ने मिलकर शिकस्त दी है, अब तवज्जो मुस्तकबिल की जानिब मरकूज़ करेंगे। अमरीका जौहरी मुज़ाकरात की बहाली चाहता है तो पहले मुंजमद फंड्स को बहाल करे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अमरीका जौहरी मुज़ाकरात की बहाली के लिए गुज़िश्ता माह से राब्ता कर रहा है। अमरीका ने मामले पर नज़रसानी की यकीन दहानी कराई है। काबुल में ऑपरेशन के दौरान दाइश के जंगजुओं को हलाक कर दिया। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का कहना है कि कार्रवाई के दौरान दाइश के मरकज़ को भी तबाह कर दिया। तालिबान की बगराम एयरबेस पर चीनी फ़ौज के आने की तरदीद। तूफ़ान शाहीन की अमान और ईरान में तबाही, पाकिस्तानियों समेत नौ अफराद जाँ बहक। तेज़ हवाओं और मौसम की ख़राबी के बाइस परवाज़ें मुअत्तल कर दी गईं, जबकि मरकज़ी शाहराहें ज़ेर आब आने से ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। स्वीडन में तौहीन आमेज़ खाके बनाने वाला मलून कार हादसे में हलाक, हिफाजत पर मामूर दो पुलिस एहलकार मौके पर ही हलाक हो गए। पुलिस का कहना है कि वाक़या किसी भी तरह से कातिलाना कार्रवाई या हमला नहीं लगता। पेंडोरा पेपर्स हुकूमतों रियासतों के सरबराहान ऑफ शोर असासों के मालिक निकले। पेंडोरा पेपर्स में शामिल 300 भारतीयों में सचिन तेंदुलकर और अनिल अंबानी भी शामिल। दर्जनों रियासतों हुकूमती सरबराहान ने ऑफ शोर टैक्स हेवन्स में करोड़ों की दौलत छुपा कर रखी है। दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं। मुतासर अफराद की तादाद तेईस करोड़ सत्तावन लाख अस्सी हज़ार एक सौ पैंतीस तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ चौंसठ हो चुकी है।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
TAG TV की बैनुल अक़वामी ख़बरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। ऑफशोर कंपनियां रखने वालों से मुतालिक पेंडोरा पेपर्स की लिस्ट में कनाडा से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ शख्सियत का नाम भी सामने आया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑफशोर कंपनियां रखने वालों से मुतालिक पेंडोरा पेपर्स की लिस्ट में कनाडा से ताल्लुक़ रखने वाली मारूफ शख्सियात का नाम भी सामने आया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 500 के करीब कैनेडियन शहरियों के नाम उन दस्तावेज़ात में सामने आए हैं। लीक होने वाली फाइलों में कैनेडियन शहरियों की जानिब से कायम करदा सैकड़ों ऑफशोर कंपनियों और अकाउंट्स की तफसीलात हैं। फार्मूला वन रेसिंग में जीतने वाले वाहिद कैनेडियन जैक वेलन्यू, ओलंपिक में कनाडा की नुमाइंदगी करने वाले और आलमी मुकाबले जीतने वाले एलोस सतोगजो, क्यूबैक से ताल्लुक़ रखने वाले फिरोज़ पटेल, अलेक्जेंडर कैजिस और वैनकूवर से ताल्लुक़ रखने वाले फ्रेड शार्प समेत मुतअद्दिद कैनेडियन शहरियों की बैरून ममालिक जायदाद का इंकशाफ हुआ है। आई सी आई जे के डायरेक्टर जेरार्ड रॉयल ने कहा, जब हमने चंद साल कबल पनामा पेपर्स शाया किए तो दुनिया भर में बहुत ज़्यादा शोर मचा हुआ था कि ये एक ऐसा निज़ाम है जिसे ख़त्म करने की ज़रूरत है, लेकिन अब हम इन लोगों को देख रहे हैं जो निज़ाम को ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन वो ख़ुद इससे फ़ायदा उठा रहे हैं।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कौमी सच और मुसालहत के दिन पर छुट्टी पर जाने पर ब्रिटिश कोलंबिया फर्स्ट नेशन के सरबराह से मुआफ़ी मांगी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कौमी सच और मसालहत के दिन पर छुट्टी पर जाने पर ब्रिटिश कोलंबिया फर्स्ट नेशन के सरबराह से माफ़ी मांगी है, जिसने उन्हें कनाडा के पहले कौमी सच्चाई और मसालहत के दिन पर आने की दावत दी, जिसका मकसद कनाडा के रिहायशी स्कूल सिस्टम की दर्दनाक यादों को ताज़ा करना था। ट्रूडो गुज़िश्ता जुमेरात को अपने ख़ानदान के हमरा वक्त गुजारने के लिए टॉफिनो, ब्रिटिश कोलंबिया चले गए थे। न्यूज़ चैनल ने वज़ीर आज़म को साहिल समंदर पर चलते हुए दिखाया। वीडियो में दिखाया गया है कि वो कोई तबसरा करने से इनकार कर रहे हैं। ट्रूडो ने ट्वीट किया कि उस दिन उन्होंने फ़ोन पर वक्त गुजारा था और रिहायशी स्कूल के बच जाने वालों से बातें सुनते रहे। जब ये इंकशाफ हुआ कि वो ओटावा के बजाय मगरबी साहिल पर थे तो इन खबरों ने मकामी रहनुमाओं की तनकीद को जन्म दिया, जिन्होंने कहा कि रिहायशी स्कूल से बच जाने वालों के एजाज़ में तकरीबात में शिरकत न करना उनकी बेइज्जती है, जैसा कि बहुत से लोगों ने किया था। ट्रूडो के दफ्तर की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि उन्होंने एक दिन पहले के सरबराह रोजन कासिमिर से राब्ता किया और माजरत की पेशकश की, जिसकी फर्स्ट नेशन के तर्जुमान ने भी तस्दीक की, लेकिन कोई और तफसीलात फराहम नहीं की गई। ट्रूडो के दफ्तर ने यह भी कहा कि वज़ीर आज़म अनकरीब वहाँ का दौरा करेंगे।
अल्बर्टा के प्रीमियर जैसन केनी ने ऐलान किया है कि उनके सूबे ने वफाकी हुकूमत और उनकी जानिब से मदद कबूल करने पर रजामंदी ज़ाहिर की है।
क्योंकि कोरोना वायरस की चौथी लहर की वजह से सेहत की देखभाल का निज़ाम शदीद दबाव में है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख उनतीस हज़ार एक सौ बयालीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें सत्ताईस हज़ार नौ सौ इक्कीस हो गईं।
Going to be a radical departure of the old store.
मुल्क भर में पंद्रह लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ तीस से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं।
First of all, it will be a larger building. The floor to ceiling clearity pieces.
ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है।
One of them is real-time locating for um, a, a lot, and those things could be assets, it could be people.
सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख छियासी हज़ार आठ सौ सत्रह तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार सात सौ तैंतालीस है।
Um, so for example, if we
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख दस हज़ार आठ सौ तेईस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार तीन सौ सतहत्तर तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में दो लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ दो अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार सात सौ इकतीस अफराद हलाक हो चुके हैं। अल्बर्टा के प्रीमियर जेसन कैनी ने ऐलान किया कि उनके सूबे ने वफाकी हुकूमत और न्यू फाउंडलैंड एंड लैब्राडोर सूबे की जानिब से मदद कबूल करने पर रजामंदी ज़ाहिर की है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की चौथी लहर की वजह से सेहत की देखभाल का निज़ाम शदीद दबाव में है।
कनेडियन सूबे ओंटेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि हमने इंतहाई मुश्किल वक्त देखा और अब शहरियों की मदद से कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ बड़ी कामयाबी हासिल की है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि पिछले 18 महीनों में ऐसे फैसले किए जिनका कभी सोचा भी न था। उनका कहना था कि मैं जानता हूं कि ऐसी चीज़ें हैं जो आप ऑन्टेरियो के लोगों ने कभी नहीं सोची थी कि आपको कभी तजर्बा करना पड़ेगा। सूबाई हुक्काम की जानिब से फराहम करदा कोरोना वायरस के मुमकिन आदाद शुमार इस बात की तस्दीक करते हैं कि ऑन्टेरियो ने इस वबाई मर्ज़ की चौथी लहर को कदरे कम कर दिया है। इसका मतलब ये नहीं कि कोविड नाइन्टीन के ख़िलाफ़ हमारी लड़ाई ख़त्म हो गई है। इसका मतलब ये है कि सूबे बाशिंदे उस मकाम पर पहुँच गए हैं और डेल्टा से चलने वाली चौथी लहर को बदतरीन शिकस्त दी है। उनका कहना था कि हम अब अपनी तवज्जो मुस्तकबिल की जानिब मरकूज़ कर सकते हैं। हम हॉलवे हेल्थ केयर को ख़त्म करने और तवील नज़रअंदाज किए जाने वाले तवील मियाद निगहदाश्त के निज़ाम की तामीर नौ के वादे पर मुंतखब हुए थे और जब कि ये काम कोरोना वायरस से पहले शुरू हो चुका था, हमारी हुकूमत ने सूबे भर में अस्पतालों की तामीर और तामीर नौ के लिए तीन हज़ार एक सौ से ज़ायद अस्पतालों के बिस्तरों को शामिल करने के लिए अरबों डॉलर की सरमायाकारी की है। हम दस सालों में तीस हज़ार नए और जदीद तवील मुद्दती निगहदाश्त घर बनाएंगे।
पाकिस्तान समेत दुनिया के बड़े हिस्से में अहम social media websites Facebook, WhatsApp, Instagram और मैसेंजर की सर्विसेज मुतासर हुई हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारों के मुताबिक यह मसला पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात आठ बजकर चवालीस मिनट पर शुरू हुआ, जिसके बाद दुनिया भर में सारिफीन को इन वेब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स तक रसाई में मुश्किलात का सामना है। फेसबुक के तर्जुमान एंडी स्टोन ने Twitter पर अपने पैगाम में कहा कि कुछ लोगों को हमारी मसनूआत और एप्लीकेशन तक रसाई और इसे इस्तेमाल करने में मुश्किलात का सामना है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हम सूरत हाल को जल्द अज जल्द मामूल पर लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं और जहमत के लिए माजरत ख्वाह हैं। अलावा अज़ी व्हाट्सएप ने भी समाजी राब्ते की वेबसाइट Twitter पर एक पैगाम में कहा कि हम आगाह हैं कि कुछ लोगों को इस वक्त व्हाट्सएप के इस्तेमाल में मसाइल का सामना है। हम सूरत हाल की मामूल पर बहाली के लिए काम कर रहे हैं और जल्द अपडेट से आगाह करेंगे। बाद अज़ां Instagram ने भी Twitter पर जारी एक बयान में मसाइल की तस्दीक करते हुए कहा कि Instagram और दोस्तों को इस वक्त कुछ मुश्किलात का सामना है और आपको इसे इस्तेमाल में मसाइल पेश आ सकते हैं। ये तीनों एप्लीकेशन एक मुश्तरका इंफ्रास्ट्रक्चर पर चलती हैं और ये सब काम करने से कासिर हैं। अलावा मोबाइल ऐप्स के अलावा Facebook और Instagram के डेस्कटॉप वर्जन को भी इस्तेमाल करने में मुश्किलात का सामना है। समाजी राब्तों की वेबसाइट Twitter पर लोग अपने अपने मुल्कों में Facebook, व्हाट्सएप और Instagram की सर्विसेज मुतासर होने के पैगाम पोस्ट कर रहे हैं।
ईरान ने मुतालबा किया है कि अमरीका जौहरी मुज़ाकरात की बहाली चाहता है तो पहले 10 अरब डॉलर के मुंजमद फ़ंड्स को बहाल करे। अमरीका को संजीदगी का मुजाहिरा करना होगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
ईरान ने मुतालबा किया है कि अमरीका जौहरी मुज़ाकरात की बहाली चाहता है तो पहले 10 अरब डॉलर के मुंजमद फंड्स को बहाल करे। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक ईरान वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान से सरकारी टेलीविज़न को इंटरव्यू में बताया कि अमरीका जौहरी मुज़ाकरात की बहाली के लिए गुज़िश्ता माह से राब्ते कर रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने मज़ीद बताया कि न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास के दौरान भी अमरीका ने मुख्तलिफ़ ज़राए इस्तेमाल करते हुए राब्ते की कोशिश की, ताहम हमने उन ज़राए पर वाज़ेह कर दिया कि पहले अमरीका को ईरान के मुंजमद फंड्स जारी करके अपनी संजीदगी दिखाना होगी। वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने मज़ीद बताया कि हमारे मुतालबे के जवाब में अमरीका ने अपने सालिसों को फौरी तौर पर फंड्स की बहाली से माज़रत करते हुए यकीन दहानी कराई है कि वो पहली बार मुंजमद फंड्स की बहाली पर गौर ज़रूर करेंगे।
अफगान हुकूमत के नायब वज़ीर इत्तलाआत ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि काबुल में एक ऑपरेशन के दौरान दाइश के जंगजुओं को हलाक और मरकज़ को तबाह कर दिया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफगान हुकूमत के नायब वज़ीर इत्तलाआत ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि काबुल में एक ऑपरेशन के दौरान दाइश के जंगजुओं को हलाक और मरकज़ को तबाह कर दिया गया। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने Twitter पर जारी बयान में कहा कि ऑपरेशन में इस्लामी अमारात की फोर्सेस के खुसूसी यूनिट ने हिस्सा लिया। अफगान मीडिया के मुताबिक काबुल के सत्तरवें डिस्ट्रिक्ट में कार्रवाई के दौरान दाइश के जंगजुओं को हलाक किया गया। बयान में मजीद कहा गया कि कार्रवाई के दौरान दाइश को मरकज़ को भी तबाह कर दिया। काबुल ही से मुख्तलिफ संगीन जराइम में मुलव्विस पिचासी अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। तर्जुमान तालिबान बिलाल करीमी का कहना है कि बगराम एयरबेस पर चीनी फ़ौज आने की इत्तलात की तरदीद करते हैं। बिलाल करीमी ने कहा कि चीनी फ़ौज और चीनी तैयारे बगराम एयरबेस नहीं आए।
दूसरी जानिब अफगान वज़ारत दिफा ने सरकारी गाड़ियों और असलहे की ख़रीदो फ़रोख्त पर पाबंदी आयद कर दी है।
समंदरी तूफ़ान शाहीन अमान और ईरान के साहिल से टकरा गया, जिसके नतीजे में मुख्तलिफ़ वाक़यात में नौ अफराद जाँ बहक हो गए, जिनमें दो पाकिस्तानी मज़दूर भी शामिल हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
समंदरी तूफ़ान शाहीन अमान और ईरान के साहिल से टकरा गया, जिसके नतीजे में मुख्तलिफ़ वाक़यात में नौ अफराद जाँ बहक हो गए, जिनमें दो पाकिस्तानी मजदूर भी शामिल हैं। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक अमान में आने वाले समंदरी तूफ़ान शाहीन से साहिली इलाकों में तेज़ बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। इस दौरान लैंड स्लाइडिंग से दो पाकिस्तानी समेत तीन मजदूर मलबे तले दबकर जाँ बहक हो गए। तेज़ हवाओं और मौसम की खराबी के बायस परवाज़ें मुअत्तल कर दी गईं, जबकि मरकज़ी शाहराहें ज़ेर आब आने से ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। अमान में हिफाजती तदाबीर के तहत दो रोज़ की आम तातील का भी ऐलान किया गया था। उधर समंदरी तूफ़ान शाहीन ने ईरान की बंदरगाह चाबहार को भी नुकसान पहुँचाया। ईरान में तूफ़ान के नतीजे में मुख्तलिफ़ वाक़यात में छः अफराद लुक़मा अजल बन गए, जबकि बिजली और मवासलात का निज़ाम मुअत्तल हो गया। तूफ़ान शाहीन की 120 से 150 किलोमीटर फ़ी घंटा रफ्तार से चलने वाली तेज़ हवाओं ने दोनों ममालिक में इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचाया। समंदरी तूफ़ान की तबाहकारियों को देखते हुए मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब ने भी हिफाजती इकदामात का आगाज़ कर दिया। दोनों ममालिक ने साहिली इलाकों के लिए अलर्ट जारी कर दिया गया है।
स्वीडन में तौहीन आमेज़ खाके बनाने वाला कार्टूनिस्ट कार हादसे में झुलस कर हलाक हो गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
स्वीडन में तौहीन आमेज़ खाके बनाने वाला मलून कार हादसे में हलाक हो गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक स्वीडन की हुकूमत ने तौहीन आमेज़ खाके बनाने वाले लॉर्ड्स विल्किस नामी शख्स को कई बरसों से पुलिस की सिक्योरिटी दे रखी थी। लॉर्ड्स विल्किस इतवार के रोज़ अपनी पुलिस सिक्योरिटी में जा रहा था कि मार्केट नामी कस्बे के करीब उसकी गाड़ी एक ट्रक से टकरा गई। गाड़ी और ट्रक के दरमियान तसादम के नतीजे में लॉर्ड्स विल्किस और उसकी हिफाजत पर मामूर दो पुलिस एहलकार मौके पर ही हलाक हो गए। मकामी पुलिस ने अपने बयान में कहा कि ये अभी तक वाज़ेह नहीं कि कार और ट्रक की टक्कर कैसे हुई, ताहम इब्तदाई तौर पर वाक़या किसी भी तरह से कातलाना कार्रवाई या हमला नहीं लगता। 2007 में लॉर्ड्स विल्किस ने तौहीन आमेज़ खाके बनाए थे, जिस पर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मुसलमानों ने शदीद एहतजाज किया था।
आई सी आई जे मीडिया कंसोर्शियम की जानिब से शाया की जाने वाली तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक उर्दन के बादशाह और जमहूरिया चेक के वज़ीर आज़म समेत दर्जनों रियासतों हुकूमती सरबराहान ने ऑफ शोर टैक्स हेवन्स में करोड़ों की दौलत छुपा कर रखी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
आई सी आई जे मीडिया कंसोर्शियम की जानिब से शाया की जाने वाली तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक उर्दन के बादशाह और जमहूरिया चेक के वज़ीर आज़म समेत दर्जनों रियासतों हुकूमती सरबराहान ने ऑफ शोर टैक्स हेवन्स में करोड़ों की दौलत छुपा कर रखी है। पेंडोरा पेपर्स तहकीकात में दुनिया भर से लगभग 600 सहाफ़ी शामिल हैं। दुनिया की चौदह मालियाती खदमात सर अंजाम देने वाली कंपनियों के एक करोड़ उन्नीस लाख दस्तावेज़ात से होने वाले इंकशाफात पर मबनी है।
International consortium of investigative journalist के तजज़िए में दस्तावेज़ात में तकरीबन पैंतीस मौजूदा और साबका रहनुमाओं के नाम शामिल हैं, जिन पर करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और आलमी सतह पर टैक्स चोरी करने के इल्ज़ामात हैं। दस्तावेज़ात में वाज़ेह किया गया है कि किस तरह शाह अब्दुल्ला दोइम ने ऑफशोर कंपनियों का नेटवर्क बनाया और टैक्स अदायगी कम करके मलेबो, कैलिफोर्निया से वाशिंगटन और लंदन में 10 करोड़ डॉलर्स की जायदादें बनाई। जमहूरिया चेक के वज़ीर आज़म आंद्रे बाबिश ने फ्रांस के जनूब में दो करोड़ बीस लाख डॉलर मालियत का किला ख़रीदने के लिए इस्तेमाल होने वाली ऑफशोर कंपनी को ज़ाहिर नहीं किया। आई सी आई जे ने मजमूई तौर पर तीन सौ छत्तीस आला सतह के सियासतदानों, मुल्की सरबराहान, काबीना के वुज़रा, सुफ़रा और दीगर समेत अवामी अहदा रखने वालों को ऑफशोर ह्यून्स में तकरीबन एक हज़ार कंपनियों से मुंसलिक पाया। भारतीय मीडिया ने बताया कि हाल ही में जारी होने वाले पेंडोरा पेपर्स में क्रिकेट के लीजेंड सचिन तेंदुलकर और बिजनेसमैन अनिल अंबानी समेत तीन सौ से ज़ायद हिंदुस्तानियों के नाम शामिल हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि कागजात में शामिल 300 से ज़ायद भारतीयों में से 60 अफराद और कंपनियों के ऑफशोर होल्डिंग्स की छानबीन की गई। तफसीलात आने वाले दिनों में सामने आएंगी। उन्होंने निशानदेही की कि सचिन तेंदुलकर समेत कई भारतीयों ने 2016 के पनामा पेपर्स की तहकीकात के बाद अपने ऑफशोर असासों को दोबारा मुनज़्ज़म किया।
भारत में कोरोना वायरस से चार लाख उनचास हज़ार उनतीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ अड़तीस लाख चौंतीस हज़ार सात सौ दो मरीज़ सामने आ चुके हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद तेईस करोड़ सत्तावन लाख अस्सी हज़ार एक सौ पैंतीस तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार चार सौ चौंसठ हो चुकी हैं, जबकि इक्कीस करोड़ छब्बीस लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ अट्ठारह कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहाँ इस वायरस से अब तक सात लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ तैंतीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ पैंतालीस लाख अट्ठारह हज़ार चार सौ सैंतीस हो चुकी है। भारत में कोरोना वायरस से चार लाख उनचास हज़ार उनतीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ अड़तीस लाख चौंतीस हज़ार सात सौ दो मरीज। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बानवे नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार सात सौ चौबीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ बासठ तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.